स्टॉक चर से अभिप्राय उस चर से है जो एक निश्चित समय बिंदु पर मापा जाता है। निश्चित समय बिंदु, यहाँ पॉइंट ऑफ़ टाइम की बात हो रही है, एक विशिष्ट समय की जब बात हो तो उसे हम स्टॉक कहते हैं। प्रवाह क्या है? प्रवाह चर से अभिप्राय उस चर से है जो एक समयावधि है और उसमें मापा जाता है। समयावधि मतलब टाइम पीरियड, जैसे दो घंटे, चार घंटे, छह घंटे, आठ घंटे, ये क्या है टाइम पीरियड। दस दिन, बीस दिन, एक साल, दो साल, चार साल, ये सब क्या है? समयावधि। जबकि मैं कहूं दो बजे, ये क्या है? फिक्स टाइम, तो ये निश्चित समय है। मैं कहूं तीन तारीख को, तो ये क्या है? फिक्स टाइम। मैं कहूं साल 2003, इतनी तारीख इतना महीना, तो ये क्या है? फिक्स टाइम। तो कहने का मतलब कि स्टॉक निश्चित समय से संबंध रखता है, जबकि प्रवाह का संबंध एक टाइम पीरियड से, समयावधि से होता है। उसमें हम टाइम की कैलकुलेशन करते हैं। अब जैसे अगर हम बात करें दस बज के दस मिनट हुए हैं, तो ये क्या है? स्टॉक। ये क्या है? स्टॉक। इस घड़ी में दस बज के दस मिनट हुए हैं तो वो क्या है? स्टॉक। लेकिन अगर इसी घड़ी में अगर थोड़ी देर बाद ग्यारह बज जाए, थोड़ी देर बाद ग्यारह बज जाए, तो वो ग्यारह बजना भी क्या है? स्टॉक। लेकिन दस बजकर दस मिनट से ग्यारह बजे के बीच में जो टाइम है पचास मिनट का, वो क्या है? प्रवाह। तो that is the difference between stock and flow. ये अंतर है स्टॉक और प्रवाह में कि स्टॉक पॉइंट ऑफ टाइम को बता रहा है और प्रवाह उसकी गति को बता रहा है, उसमें परिवर्तन को बता रहा है। तो परिवर्तन का मतलब प्रवाह है और स्टॉक का मतलब है स्थिर। ठीक है, अब दूसरे पॉइंट पे चले हम। इसका समय काल नहीं होता है, स्टॉक का कोई समय काल ही नहीं होता। जैसे सोमवार नौ बजे 21 जुलाई 2020 आदि स्टॉक के उदाहरण हो सकते हैं। प्रवाह में देखें दूसरा पॉइंट, इसका समय काल होता है, समय की अवधि होती है, जैसे घंटे कितने हैं, दिन कितने हैं, महीने कितने हैं, वर्ष कितने हैं। और जहाँ प्रति शब्द आ जाए, ये ट्रिक मैं बता रहा हूँ, जहाँ प्रति शब्द आ जाए वहाँ ऑटोमेटिकली उसको क्या मान लेना आप, प्रवाह। ठीक है, अब हम आगे बढ़े, तीसरा पॉइंट देखें हम स्टॉक का। स्टॉक एक स्थैतिक अवधारणा है। क्यों है स्थैतिक? क्योंकि ये पॉइंट ऑफ टाइम को बता रही है, इसमें गति नहीं है, ये गति की स्थिति का अध्ययन नहीं किया जाता इसमें। प्रवाह में गति की स्थिति का अध्ययन किया जाता है, परिवर्तन का अध्ययन किया जाता है, इसलिए इसे क्या कहते हैं? यह एक प्रावेगिक अवधारणा है।